सभी माता-पिता अपने बच्चों को प्रतिभाशाली देखना चाहते हैं। प्रतिभाशाली होने का क्या मतलब है? पहले जानते हैं प्रतिभा क्या है। इसको, इसके आठ मुख्य आयामों की चर्चा करते हैं, इससे बात समझ में आएगी कि ये प्रतिभा क्या है। पहला आयाम है असाधारण योग्यता होना। असाधारण योग्यता, साधारण व्यक्ति में भी कुछ न कुछ योग्यता होती है, लेकिन किसी क्षेत्र में विशेष योग्यता, जैसे आइंस्टीन की वैज्ञानिक बनने की वो प्रतिभा लेकर के आया है, तो असाधारण है, तो निश्चित रूप से कहेंगे कि प्रतिभाशाली है। उसी तरह से पेले फुटबॉल में असाधारण योग्यता लेकर के आया, तो कहेंगे कि भाई ये तो बिल्कुल ही असाधारण योग्यता पेले की थी, वो मामूली नहीं, वो साधारण नहीं। तो असाधारण योग्यता किसी क्षेत्र में होना ये प्रतिभा की निशानी है। दूसरा क्या है? असाधारण बुद्धि। किसी की बुद्धि बड़ी कुशाग्र होती है। अब तो I Q से उसको नाप भी सकते हैं कि इंटेलिजेंट कोफिशिएंट उसका कितना है, कौन कितना बुद्धिमान है। अब इसका तो पैमाना भी आ गया, इसकी कसौटी आ गई है। तो बहुत लोग बहुत अत्यंत कुशाग्र होते हैं, बड़े प्रतिभाशाली होते हैं, उनका इंटेलिजेंस जो कोफिशिएंट होता है वो बहुत ही ऊंचा होता है। जो तीसरा आयाम है वो है असाधारण निपुणता। किसी क्षेत्र में, जैसे कोई काव्य सृजन में बहुत ही निपुण होता है, जैसे रामधारी सिंह दिनकर राष्ट्रकवि हुए, हरिवंश राय बच्चन, ये काव्य के क्षेत्र में इनकी निपुणता थी। उसी तरह से कोई आविष्कार के वैज्ञानिक आविष्कार करने में निपुण होता है, जैसे एडिसन ने तीन सौ से ज़्यादा वैज्ञानिक आविष्कार किए। वैसे ही कोई नृत्य में निपुण होता है, जैसे बिरजू महाराज हुए, अन्य भी कई नर्तक हुए। उसी तरह से कोई गीत लिखने में अति सुंदर सुंदर गीत लिख सकता है, जैसे नीरज बहुत ही प्यारे और प्रतिभाशाली गीतकार हुए। वैसे ही कोई कहानीकार होता है, उपन्यासकार होता है, जैसे प्रेमचंद। तो इनको कहा जाएगा कि लोग बड़े प्रतिभाशाली लोग हैं, क्योंकि किसी न किसी क्षेत्र में असाधारण निपुणता इनको प्राप्त है। उसी तरह से जो चौथा आयाम है कि असाधारण रूप से कुशल हैं और दक्ष हैं, एफिशिएंट हैं, कार्य को बड़ा सुगमता से निष्पादित करते हैं। हमने देखा कुछ लोग ऑफिस जाते हैं और रात रात आठ आठ बजे नौ नौ बजे तक कार्यालय में बैठे रहते हैं, लेकिन कुशलता तो ये कहेगी भाई दस बजे से पाँच बजे तक ऑफिस है, तुम दस बजे जाते हो, पाँच बजे आते हो और दस से पाँच के बीच में तुम जो भी कार्य हैं वो सारे काम तुमने निपटा दिए, जल्दी डिसीजन दिए। कुछ लोग फाइल पर लेके बैठे ही रहते हैं, लेकिन कुछ लोग, हमारे एक डायरेक्टर थे, आर एन मिश्रा उनका नाम था, तो ठीक दस बजे पहुंचते थे ऑफिस और ठीक पाँच बजे ऑफिस छोड़ देते थे। और दस से पाँच के बीच में कोई भी बात लेकर के जाओ वो तुरंत उसको निपटा देते थे। तो इतने उसमें उनकी कुशलता थी कार्य निष्पादन में कि मैं दंग रह जाता था। तो निश्चित ही कि जो कुशलतापूर्वक किसी काम को कर सकता है, जिसमें निपुणता, जिसमें ये एफिशिएंसी, जिसमें ये दक्षता है, उसको कुशल कहा जाएगा। उसी तरह से जो पांचवा आयाम है, असाधारण विवेक होना चाहिए, एक प्रज्ञा होनी चाहिए तुम्हारे से, एक समझ होनी चाहिए, एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अगर असाधारण रूप से विवेक है तो निश्चित रूप से वो प्रतिभाशाली है। जो छठा आयाम है, असाधारण रूप से वक्तृता जिनके पास होती है, बोलने की कला, उनको भी प्रतिभाशाली कहा जाएगा। जैसे हमारे अटल बिहारी वाजपेयी थे, भारत के प्रधानमंत्री हुए, कि गजब की वक्तृता की क्षमता थी। वैसे साध्वी ऋतंभरा आज के युग में बहुत ही कुशल वक्ता। तो ऐसे कुछ लोग होते हैं जिसमें बहुत ही वक्तृता की क्षमता है। जैसे अभी मनोज मुंतशिर हैं, असाधारण वक्तृता के धनी हैं, असाधारण वक्ता हैं। तो निश्चित रूप से वक्तृता की जो प्रतिभा है यह भी एक आयाम है। फिर सातवीं सातवां जो आयाम है, विद्वत्ता। असाधारण रूप से कुछ लोग विद्वत्ता में उनकी प्रतिभा होती है। जैसे हमारे युग में कृपालु महाराज विश्वगुरु, गजब की विद्वत्ता थी, सारे वेद उपनिषद ऐसे ही उद्धृत करते रहते थे। डॉक्टर राधा कृष्ण भारत के उपराष्ट्रपति बड़े ही विद्वान थे, भारतीय दर्शन के अद्भुत विद्वान थे। उसी तरह से आठवां आयाम असाधारण आत्म अध्यात्म ज्ञान जिनके पास है, जैसे Buddha हुए, कबीर हुए, Osho हुए, असाधारण अध्यात्म ज्ञान था। तो ये सब प्रतिभा के, इन सबको प्रतिभाशाली कहा जाएगा। ये प्रतिभा के ये सब आयाम है। फिर प्रतिभा के क्षेत्र क्या-क्या होते हैं? प्रतिभा के आठ प्रमुख क्षेत्र होते हैं, जिसमें कि जिसके में महारत हासिल करने वालों को प्रतिभाशाली कहा जाता है। जैसे पहला है साहित्य एवं काव्य। साहित्य और काव्य में बहुत सारे लोगों की महारत होती है और साहित्य और काव्य में के अपनी पहचान बना जाते हैं। तो ये एक साहित्य एवं काव्य में प्रतिभा का विकास हो सकता है। दूसरा कला एवं संगीत, इसमें गीत और नृत्य भी है, तो इसमें भी प्रतिभा का निखार होता है। बहुत सारे लोग अपनी प्रतिभा का निखार कला एवं संगीत के माध्यम से करते हैं। तीसरा वैज्ञानिक आविष्कार एवं टेक्नोलॉजी, जैसे न्यूटन, एपीजे अब्दुल कलाम, ये सब लोगों ने अपनी प्रतिभा को इस क्षेत्र में निखारा। वैसे कुछ लोग जो चौथा क्षेत्र है जो अपनी प्रतिभा का निखार करते हैं वो वाणिज्य में करते हैं, जैसे टाटा, जैसे बिरला, अंबानी, चीन का जैक मा, वैसे अमेरिका का बिल गेट, इन लोगों ने अपनी प्रतिभा को वाणिज्य के क्षेत्र में निखारा और दिखाया। उसी तरह से बहुत सारे लोग हैं जो खेल कूद में अपनी प्रतिभा का या स्पोर्ट्स में अपनी प्रतिभा को निखारते हैं और एक से एक लेख, जैसे मैंने पेले का नाम लिया, वैसे बहुत सारे लोग हैं जैसे कुश्ती है, कुश्ती में अभी भारत के तुमने देखा कि जापान में पैरालंपिक हुआ और कई खिलाड़ियों ने अपनी प्रतिभा को दिखाया। तो इस क्षेत्र में खेल कूद में भी अपनी प्रतिभा को बहुत से लोग निखार सकते हैं। उसी तरह से आर्किटेक्ट, जो छठा आयाम है कि बहुत से लोग आर्किटेक्ट के क्षेत्र में एक मंदिर बनता है, एक इमारत बनती है, कुछ लोग बड़े कुशल आर्किटेक्ट होते हैं। अब जैसे कि भुवनेश्वर में कोणार्क का मंदिर है, तो वहाँ का जो शिल्पी था वो विश्वकर्मा था। उसने भुवनेश्वर में 100 मंदिरों को बनाया, तो निश्चित रूप से वो असाधारण प्रतिभा थी उसकी। ऐसे ही ताजमहल का जो भी आर्किटेक्ट था, निश्चित रूप से उसमें असाधारण प्रतिभा थी। तो आर्किटेक्चर के क्षेत्र में भी आर्किटेक्ट एंड इंजीनियरिंग, जैसे विश्वेश्वरैया हुआ है, जिन्होंने बंगलोर में अपना इतना सुंदर नर्मदा पर डैम बनाया, उनकी प्रतिभा थी। उसी तरह से सातवां आयाम है, सातवां क्षेत्र लोक मंगल, कि लोक मंगल का कार्य करने की कुछ लोगों की प्रतिभा होती है जो इसमें निखार सकते हैं। जैसे मदर टेरेसा ने खूब लोक मंगल के लिए कार्य किया, खासकर अनाथ बच्चों के लालन पालन के विकास के लिए बहुत सुंदर कार्य किया। ऐसे अध्यात्म एक बहुत विराट क्षेत्र है जिसमें प्रतिभा का विकास या प्रतिभा को उजागर किया जा सकता है। जैसे संत मीरा, जैसे नानक, जैसे संत दादू, सहजो, दया, राविया, तो इन लोगों ने अध्यात्म के क्षेत्र में अपनी प्रतिभा को दिखलाया। तो अब ये आप जो सवाल पूछ रहे हो तो प्रतिभाशाली होने का मतलब क्या है, तो आपका मतलब मैं समझ रहा हूँ। आप जानना चाहते हैं कि प्रतिभा की कसौटी क्या है। तो प्रतिभा की आठ कसौटी की चर्चा यहाँ करूँगा, जो संसार भी मानता है और सार्वजन एक तरह से करीब करीब इस पर सभी लोग सहमत हैं कि इसको हम प्रतिभा की कसौटी कहेंगे। पहली कसौटी है आर्थिक उपलब्धि, कि संसार ये मानता है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि यही एकमात्र कसौटी है, लेकिन संसार मानता है कि आपके भीतर प्रतिभा है तो क्या आर्थिक रूप से आप सफल हैं क्या, ये संसार की कसौटी है। वैसे मैं सात अन्य कसौटियों की भी चर्चा करूंगा जो प्रतिभा की कसौटी है, लेकिन सामान्यतः संसार इस बात पर राजी है कि अगर आपके पास प्रतिभा है तो आपके पास आर्थिक उपलब्धि होनी चाहिए। दूसरी कसौटी है कि राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार आपको मिला है, इसको भी संसार सहमत होता है कि आपको रविन्द्रनाथ टैगोर जैसा नोबेल प्राइज़ मिला। तो जिसको नोबेल प्राइज़ मिलता है, जैसे भारत के जो इकोनॉमिस्ट है अमर्त्य सेन, उनको भी नोबेल प्राइज़ मिला, तो नोबेल प्राइज़ इसको मिलता है या ऐसे ही राष्ट्र में राष्ट्रीय पुरस्कार कोई मिलता है तो उसको प्रतिभाशाली माना जाता है। तो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी प्रतिभा की कसौटी है। जो तीसरी कसौटी है वो लोक प्रसिद्धि या लोकाश्रय, क्या आप बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, जैसे आप सिने आर्टिस्ट हो गए हैं, जैसे मान लो अमिताभ बच्चन, तो लोकाश्रय उनको मिला, लोक में प्रसिद्धि मिली, तो निश्चित रूप से कला के क्षेत्र में, सिनेमा के क्षेत्र में उनको माना जाएगा कि हाँ ये ये प्रतिभाशाली व्यक्ति हैं। उसी तरह से जो चौथा चौथी कसौटी हो कि लोक मंगल के कार्य, किसी ने बहुत परोपकार किया है, लोक मंगल का बहुत कार्य किया है, तो आप देखते हो उसके नाम पर कई जगहों का सड़क सड़क का नाम उसके मार्ग से, उसके नाम से हो जाता है, और हवाई अड्डों का निर्माण होता है उसके नाम से होता है। क्यों? क्योंकि लोक मंगल के लिए उसने कार्य किया है। और फिर जो पांचवी कसौटी है, कोई उच्च पद आपने प्राप्त किया, जैसे भारत के प्रधानमंत्री हुए नरेंद्र मोदी हुए, जवाहरलाल नेहरू हुए, तो इंदिरा गांधी, तो निश्चित रूप से जिन्होंने उच्च पद प्राप्त किया उनको भी हम प्रतिभाशाली मानते हैं। और फिर जो छठी कसौटी है कि आपके प्रशंसकों की संख्या और श्रेणी क्या है, जिसके, और आजकल तो आप देख रहे हो यूट्यूब है या और भी ट्विटर है, कितने फॉलोअर्स उनके हैं, लोग उसको भी सफलता की कसौटी मानते हैं। लेकिन फॉलोअर्स में उन फॉलोअर्स की कोटि क्या है, किस कोटि के फॉलोअर्स, केवल संख्या से नहीं होगा। अब जैसे मान लो Buddha हैं, अब जितने उस युग के राजा महाराजे थे सब उनके फॉलोअर हो गए, तो ये कहा जाएगा कि उनके जो प्रशंसकों की जो क्वालिटी है किस कोटि की है। अब कबीर, अब झाला रानी आती है और कबीर के शिष्य, उसे चित्तौड़ की महारानी आकर के उनकी शिष्य हो जाती है। तो संख्या तो कबीर साहब के शिष्यों की चार सौ चौरासी है, लेकिन उनकी क्वालिटी क्या है। और फिर रविदास, संत मीरा चित्तौड़ की रानी आती है, उनकी शिष्या होती है। तो निश्चित ही किस क्वालिटी के फॉलोअर्स हैं आपके आपके तो उस व्यक्ति की प्रतिभा मानी जाती है। ये कसौटी ये भी है कि उनके मानने वाले, उनके प्रशंसकों की क्वालिटी क्या है। फिर सातवीं कसौटी है कि कोई काव्य रचता है तो किस कोटि क्वालिटी का काव्य उसने दिया है। तो अब तुलसीदास जी ने रामचरित मानस की रचना की। आज घर घर में रामचरित मानस तुम पाओगे। तो निश्चित रूप से काव्य रचना के कितना ज़्यादा तुम्हारे काव्य की, तुम्हारी कृति की कितनी प्रशंसा हुई है, कितनी पहचान हुई है, तो उस वो भी एक कसौटी है। और फिर कितना आपका व्यक्तित्व, किसी का व्यक्तित्व कितना प्रेरक रहा है, कितने लोकनायक तुम हुए हो। अब भगवान राम का व्यक्तित्व कितना प्रेरक है। कहते हैं मैथिली शरण गुप्त कहते हैं कि राम तुम्हारा चरित्र स्वयं ही काव्य है, आज जो भी कवि बन जाए सहज संभाव्य है। हे राम, तुम्हारा चरित्र अपने आप में भी काव्य है। जिसने भी राम पर कलम उठाई वो महाकवि हो गया, चाहे वाल्मीकि हो कि तुलसी हो कि केशव हो, जिसने भी राम पर कलम उठाई वो महाकवि हो गया। तो कितना आपका व्यक्तित्व, आपने जो जीवन जिया है वो कितना वो प्रेरक है दूसरे लोगों के लिए, तो ये भी एक प्रतिभा की कसौटी है। आज के सत्संग को यहीं विराम देते हैं। हरिओम तत्सत।
Knowledge.